Hello and welcome friends, Microsoft Excel 365 सिखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की चले आईए आपको दिखाता हूँ कि age कैसे calculate करेंगे हमको age calculate करना years में तो यहाँ पर ये date देख सकते हैं ये बाद वाली date है 21-22 लिखा हुआ है और यहाँ पर ये पहले वाली date है यानि की date of birth यही है और ये current date है इसके लिए मैंने today formula यूज किया जैसा कि आपको उपर दिखाई पड़ी रहा होगा यहाँ पर मालेज हम date of birth calculate करना चाहते हैं ठीक है कितने worst के हुए है ये तो यहाँ पर is equal to का निशान लगाईए और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ integer formula यूज कर लेता हूँ यह int लगाया हमने तो आपको भी लगा लेना इसी तरीके से int formula जैसे ही लगाएंगे आप तो यहाँ पर bracket को कर लीजेगा open यह bracket को open किया यहाँ पर बाद वाली date को आप select कीजिए ठीक है यह बाद वाली date होगई select यहाँ पर एक और bracket को open कर लेते हैं दो brackets open रहेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि यहाँ पर दो formula हम use करेंगे तो यहाँ पर यह लगा दिया हमने ठीक है अप on भी हमें लगाना है न इस वज़े से दो dates को use कर रहा हूँ तो इसको minus कर दीजे पहले वाले date से ठीक है bracket को close कर दीजे और एक साल में होते हैं 365 दिन 365 ही होते हैं तो यह 365 से इसको divide कर दीजिया ठीक है तो 365 से ही आपको divide करना यह बात ध्यान रखनी है कि इसको 365 से ही divide करिएगा ठीक है तो यहाँ पर रख करके 6, 5 यह कर दिया एक मिनट यह हो गया यहाँ पर 5 लिखना है ठीक है अब इसको हम enter प्रेस करेंगे bracket को close करके ठीक है तो यहाँ पर cursor को रख करके bracket को कर दिजे close और प्रेस कीजे enter जैसे ही आप enter प्रेस करेंगे तो यहाँ पर 21 यह आ गया है देख सकते हैं आप यह बहुत आसान है बहुत easy है चीक है तो I hope की बात समझ में आई होगी कि यह अगर आपको calculate करना है तो कैसे आप calculate कर सकते हैं वीडियो अगर पसंद आए तो इसे share करें thank you for watching this video